Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं मसाज से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस पिछले साल यानी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उसके बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, यह मसाज से रिलेटेड तीसरा वीडियो है। इसके पहले दो वीडियो बना चुकी हूँ, जिसमें से फर्स्ट वीडियो में मसाज क्या है, उसका इतिहास क्या है, कहाँ से उत्पन्न हुआ, ओलंपिक में कब शामिल हुआ, क्या लाभ है उसके, इसके बारे में डिटेल में बताई हूँ। एंड सेकेंड वीडियो में मसाज के सभी प्रकारों, उप प्रकारों, जिसमें आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, उसके बारे में डिटेल में बताया गया है। उन दोनों वीडियो को आप चैनल के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। एंड दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहे। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पर। दोस्तों, जैसा कि पिछले साल कौन-कौन से क्वेश्चंस मसाज से रिलेटेड पूछे गए हैं, सबसे पहला तो मसाज के जनक कौन है? मसाज के जनक डॉक्टर मेगर एम्स्टर्डम है। मसाज से क्या दूर होता है? वात, पित्त, कफ सभी रोग दूर होते हैं। मसाज क्या है? तो मसाज वैज्ञानिक कला और हस्त कौशल विधि है। नेक्स्ट है, किस भाषा से मालिश शब्द लिया गया है? तो हिब्रू भाषा के मस्केसल से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है गूंथते हुए घर्षण करना। दोस्तों, जैसा कि हिंदी मालिश शब्द हिब्रू भाषा से लिया गया है, वही आपका जो मसाज शब्द इंग्लिश में है वह फ्रेंच भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ होता है फ्रिक्शन ऑफ नीडिंग, यानी गूंथते हुए घर्षण करना। नेक्स्ट है, मसाज से कितना ताप बढ़ता है, तापमान हमारा कितना बढ़ जाता है? तो दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट है, वार्मिंग अप के लिए सर्वोत्तम मसाज कौन सा है? तो स्ट्रोकिंग मसाज। नेक्स्ट है, light and long stroke massage के नाम से जाना जाता है कौन सा मसाज? तो स्ट्रोकिंग मसाज, यानी सहलाने की हस्त कौशल विधि। नेक्स्ट है, टुवर्ड्स हार्ट, यानी हृदय की ओर मसाज किस मसाज में किया जाता है प्रयोग? तो स्ट्रोकिंग मसाज के प्रकार होता है एफेल्यूरेज, जिसमें टुवर्ड्स हार्ट हृदय की तरफ मसाज किया जाता है।
नेक्स्ट है, ओलंपिक में मसाज कब शामिल हुआ? तो ओलंपिक में मसाज उन्नीस सौ छियानवे अटलांटा ओलंपिक में कोर मेडिकल सर्विस यानी अनिवार्य स्वास्थ्य सेवाओं के रूप में शामिल हुआ। नेक्स्ट है, टेम्पोटिंग massage kya h? टेम्पोटिंग massage का अर्थ है थपथपाना, जो परक्यूजन मसाज में भी यही क्रिया होता है, इसीलिए परक्यूजन मसाज को टे, टेम्पोटिंग या टेम्पोनेंट मसाज भी कहा जाता है। टेम्पोटिंग मसाज पीठ से स्टार्ट होती है वह पैरों तक जाती है। नेक्स्ट है आपका, मस्तिष्क का कौन सा भाग सक्रिय होता है मसाज से? तो पीएनएस यानी पेरिफेरल नर्वस सिस्टम यानी परिधीय तंत्रिका तंत्र एक्टिव होता है, सक्रिय होता है। नेक्स्ट है कि आज कब नहीं करना चाहिए? तो जब शरीर पर फोड़ा फुंसी हो, संक्रामक रोग हो गया हो या संक्रामक रोग से आप ग्रसित हैं, उस समय मसाज नहीं करना चाहिए। और इन सब रोगों से जो ग्रसित है, पीड़ित है, उस व्यक्ति से भी मसाज नहीं कराना चाहिए। यदि आपको, आप किसी मसा रोग से ग्रसित है, फोड़ा फुंसी है, संक्रामक रोग से ग्रसित, तो भी आपको मसाज नहीं करना चाहिए। और यदि कोई इस, इन सभी रोगों से ग्रसित है तो आप उस व्यक्ति से अपना मसाज नहीं करवाइए तो ही अच्छा है। नेक्स्ट है, परक्यूजन मसाज को कितने भाग हैं? परक्यूजन मसाज को कितने भागों में बांटा गया है? तो चार भागों में, hacking, cupping, beating, pounding. Hacking हाथ के हथेलियों से थपथपाना, क्यूपिंग कप की आकृति बनाकर हथेलियों को थपथपाना, बीटिंग मुक्का बनाकर थपथपाना और पाउंडिंग हथेलियों के साथ अंगूठे और छोटी वाली उंगलियों को मिलाकर तबले बजाने जैसा थपथपाना होता है। नेक्स्ट है कि मसाज कितने प्रकार का होता है? तो ये चार प्रकार का होता है। स्ट्रोकिंग यानी सहलाना, प्रेशर यानी दबाना, परक्यूजन यानी थपथपाना, फेकिंग यानी झकझोरना। ये चार प्रकार के मसाज होते हैं, जिसमें से स्ट्रोकिंग जो है दो प्रकार का होता है, एफेलुरेज और स्ट्रोकिंग। एंड दूसरा प्रेशर मसाज तीन प्रकार का होता है, नीडिंग यानी गूंथना, पेट्रिसाज यानी चिकोटना एंड फ्रिक्शन यानी घर्षण।
एंड परक्यूजन थपथपाना चार प्रकार का होता है, hacking, cupping, beating, pounding. And चौथा शेकिंग जो झकझोरना होता है, यह दो प्रकार का होता है, vibration and shaking. And next question है, विभाजन तथा उपविभाजन के आधार पर सबसे बड़ा मसाज कौन है? जैसा कि आप देखो होंगे कि विभाजन के आधार पर सबसे बड़ा मसाज तो परक्यूजन, चार पार्ट हैं उसके, hacking, cupping, beating, pounding. But विभाजन प्लस उप विभाजन के आधार पर पर प्रेशर मसाज सबसे बड़ा है। मुख्य रूप से प्रेशर मसाज तीन प्रकार के होते हैं, नीडिंग यानी गूंथना, चुकोटना यानी पेट्रिसाज, फ्रिक्शन यानी घर्षण। ये तीन प्रकार के होते हैं। और इनके उप विभाजन में नीडिंग के चार उप विभाजन हैं, स्क्वीजिंग यानी निचोड़ना, स्टेशनरी यानी एक ही जगह पर दबाना, सर्कुलर यानी चक्रीय रूप से दबाना, आयरिंग यानी इस्त्री करने स्वरूप दबाना। यानी जो दूसरा है पेट्रिसाज चुकोटना, यह भी तीन प्रकार का है, पिकिंग अप यानी पकड़कर ऊपर खींचना, ब्रिंगिंग अप यानी ऊपर खींचने के साथ मरोड़ना, रोलिंग अप यानी पकड़कर आगे और, और ऊपर की तरफ घुमाना या लुढ़काना। एंड तीसरा जो प्रेशर मसाज का प्रकार है घर्षण यानी फ्रिक्शन, यह भी दो प्रकार का होता है, सर्कुलर फ्रिक्शन यानी चक्रीय घर्षण, ट्रांसवर्स फ्रिक्शन यानी तिरछा घर्षण। तो दोस्तों ये था कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। I hope कि ये आपको बहुत ही समझ, अच्छे समझ में आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल होगा। एंड दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। एंड जितने भी टॉपिक्स अब बचे हुए हैं, sports medicine kya h यानी खेल चिकित्सा क्या है इसके बारे में बताऊंगी, जितने भी physiotherapy हैं एंड जो खेल चिकित्सा में आपका टॉपिक्स बचा हुआ है, अभी डोपिंग, डोपिंग बचा हुआ है, इस टॉपिक्स को पूरा करने के बाद ही दूसरा टॉपिक पूरा करूंगी। एंड जितने भी टॉपिक बचे हुए हैं उन सबको स्टेप बाय स्टेप पूरा करती रहूँगी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। एंड पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।